तो सबसे पहला कुश्चन है इसमें इन दे कॉंटेक्स ओफ लेडी वाट डज ड़ी स्टेंड फूल फूर्म पता है तो आप इसली बता दोगे ठीक है तो अलेडी का फूल फूर्म क्या होता है लाइट एमिटिंग डायोड तो दी का मतलब क्या हो यहां पर डायोड ऑफिसन नमर्ट बी जो और है स्कूश्चन का अलेडी इसन अभिटेट फौर्म ओ लाइट इमिटिंग डायोड एलिडी जो है रहीं में कैसके ऑभी वेटेटी फॉर्म में किसका यह लाइट एमिटिंग डायोड का लाइट डायोड इन वीच इमीट लाइट वेन एलेक्रिश्यू फ्लोस थ्रूइट तो लाइट इमेटिं डायोड का सेमी कंड़क्टर है जिसके तुरू अगर हम करेंट को पास करते हैं तो क्या होता है वहां से लाइट जिलता है ठीक है लाइट इमीट करता है वो इत यूज पी एच जंक्शन डायोड और इस में लाइट प्रोडिशिंग फवरिकेशन अफ लाइट इमीटिंग डायोड इस्ट्रक्चर बनाना है जिसमें कौन सा जो है वह सुटेवल कह सकते हैं डायोड स्ट्रक्चर नहीं होगा हमारे पास तो क्योंकि यह सेमी कंड़क्टर है और हमें कंड़क्ट भी कराना है तो इसमें क्या ऑप्शन होगा इ है इस वैसे हम यहां पे हम सिर्फ गेलियम को यूज नहीं कर सकते हैं ठीके हैं झाल यूजो एडी ंडी इस गेल्य आर्सयनायइड और क्येक्ट यूज करते हैंशीर नेक्स कूश्य है फोट ell Unity के लूट टू टेकक प्लेश दे मैटल उस्ट अजब सुड़ है तो अगर फोटो एलेक्टिक एफेक्ट हमें कराना एंठीक है तो कैफोड में कौन सा मैटल हमें यू उस करना होगा किस ट्राइप का तो वैसा में यूस करना होगा जिसका जो वर्क फंक्शन और वह लौ अभी वर्क फ वही क्या होगा हमारे पास उसी को कहते है work function ठीक है जिसको करते हैं साइ से या फिर आप डबलू से डबलू नौट ठीक है इसको वैल्ली होती है वह होती है हमारे पास h new not ठीक है और वह new not ही कै minimum frequency जिस light की जिसे क्या होगा उस particular metal से particular conductor से electron eject होगा ठीक है तो यहां पर लो वर्क फंक्शन देगा तभी वहां पर इसली जो है electrons emit हो पाएंगे तो photoelectric effect is a tendency of electromagnetic radiation to meet electrons from a given substance तो photoelectric effect क्या है किसी भी substance की वह प्रोपर्टी जिसके वैसे क्या करता है है वहां पर हम किसी एक other light के help से उसे electrons को eject कराते हैं ठीक है इसे को कहते हैं photoelectric effect the metal which is used as a cathode should have low work function और जो metal का हम use करेंगे photoelectric effect में उसका जो work function है ना वो लो होना चाहिए ठीक है next question है which of the falling is false with reference to a photovoltaic cell तो photovoltaic cell के बारे में कौन सा जो है स्टेट्मेंट वो गलत है ठीक है पहला तो है it's another name is solar cell तो solar cell क्या होता है जो कि जहां पर मतलब sunlight के help से क्या करते हैं energy produce करते हैं ठीक है तो यह सही है उसको फोटो वोल्टेक से लिए कहते हैं it can be used as infrared detectors ठीक है इसका हम यूज कर सकते infrared detectors के लिए के रूप में भी यह भी बिल्कुल सही है it can store light energy in the form of electrical energy यह तो यह तो इसका principle है ठीक है कोई भी अगर photovoltaic cell है या फिर solar cell है वो क्या करेगा sunlight को electrical energy में convert करेगा ठीक है और उसको store करके रखेगा next it converts electrical energy into light energy अब यह बोलता है कि यह electrical energy को light energy में convert करता है नहीं यह light energy को electrical energy में convert करता है ठीक है यह दुनों option के दुशे के contradictory है ठीक है तो यहाँ पर option जो में डी जो है वो correct answer होगा means यह false statement है ठीक है photovoltaic panels are a packaged interconnected combination of solar cells also known as photovoltaic cell photovoltaic panel का है एक पूरा कह सकते हैं एक combination होता है solar cell का ठीक है जिसको photovoltaic cell भी कहते है solar panels are used as a component in a large photovoltaic system to provide electricity for commercial and residential use अब हम solar panel वगेदा कहां पर लगाते हैं तो residential purpose के लिए लगाते हैं otherwise एक large scale पर हम किसी भी कोई commercial place है वहां पर भी लगा सकते हैं solar cell is also used as an infrared detector solar cell को हम as a infrared detector के रूप में भी यूज करते हैं it can store solar energy as chemical energy and convert this energy into electrical energy तो solar cell जो है वो क्या करता है chemical energy को के रूप में solar energy को means light energy को store करता है और इस energy को वो electrical energy में convert करता है further ठीक है which of the following is not true about x-rays तो x-ray के बारे में क्या मतलब सही चीज नहीं है ठीक है कौन सा मतलब गलत है ठीक है तो x-ray जो है have low penetrating power तो x-ray के पास क्या penetrating power low होता है नहीं बिल्कुल नहीं इसके जो penetrating power होती है वो काफी हाय होती है ठीक है तो यह option जो घरत हो गया तो correct option वारा यह हो जायागा ठीक है और travel with speed of light obviously x-ray भी electromagnetic wave के तरह ही work करता है तो यह speed of light से ही यह travel करेगा can be reflected और reflected यह भी सही है can affect photographic plates यह भी बिल्कुल सही है ठीक है एक्स-rays और electromagnetic radiation of light x-ray भी क्या है एक electromagnetic radiation of light है एम वेवी है ठीक है इसको डिसकवर किसने क्या था रोंट इन ने ठीक है x-rays have wavelength from 10 to power minus 10 meter to 10 to power minus 8 meter अब एकी x-ray की जो wavelength है वो कितनी होती है यह होती 10 to power minus 10 meter to 10 to power minus 8 meter ठीक है और इसकी frequency कहां से कहां तक होती है 10 to power 18 hertz ते लेके 10 to power 16 hertz ठीक है this rays can affect the photographic plate and have high resolution capability तो यह जो rays ना यह फोटोग्राफिक प्लेट को effect कर सकता है और इसकी resolution capability होती होती है क्योंकि इसलिए हम x-ray करते हैं जाकि हम body scan करने के लिए ठीक है मतलब कोई भी अगर body part defect हुआ है तो हम उसको पता लगाने के लिए x-ray का ही use करते है the reason behind this is कि इसका penetrating power कफी आया होता है ठीक है it can penetrate one meter thick aluminum plate मतलब इतनी strong होती है x-ray की यह one meter जो thickness वाली जो है na aluminum plate उसको भी penetrate कर सकता है x-rays can be both reflected or reflected ठीक है next question है every hot object emits तो जितने भी गर्म objects हैं ठीक होट अब्जेक्ट हैं वो क्या emit करते हैं and they emit infrared rays इंफारेड rays इंफारेड rays यह emit करते हैं infrared rays were discovered by William Herschel infrared rays discovered by William Herschel ने विलियम हर्शल ने these waves are generated by heating the material at high temperature infrared waves यह कैसे release होते हैं ठीक है इंफारेड waves का signals को transmit करने के लिए its wavelength ranges from 10 3-3 meter to 7.8 into 10 3-7 meter इसकी जो wavelength है वो इस रेंज में लाई करती है x-rays were discovered by Rontgen it is used in medical field तो x-ray को discover कि ने किया था रॉंटगेन ने किया था और इसका use हम कहा करते हैं medical field में करते हैं body parts के x-ray वगरा करने में visual radiation discovered by Newton अब question जैसे कि x-ray की discovery कि ने की थी तो यह question आया था जब हमने मैंने 12th के exam देता ना उस time में यह आया था मतलब बोर्स की exam में ठीक है physics में कि x-ray को discover कि ने कहा था क्योंकि photoelectric effect वगर है 12th में ही है तो इसमें मतलब x-ray का discovery कि ने कहा था रॉंटगेन ने कहा था competition में भी पूछ सकता है और visible radiation को discover कि ने कहा था Newton ने reflection, interference, reflection, etc properties are found in visible radiation तो visible radiation ही जो वो क्या कर सकता है reflection की property show करता है interference, reflection यह सब जो प्रोपर्टी है visible radiation show करता है ozone layer protects from UV rays तो हमें जो जैसे की sun जैसे की sun है sun से UV rays भी आते हैं ठीक है बट हमारे atmosphere में क्या है ozone layer जिस वैसे जो UV rays हैं ultraviolet rays हैं ठीक है काफी harmful होते हैं हमें cancer भी काउस कर सकते हैं तो उससे हमें कौन बचाता है ozone layer जाता है next बढ़ते है which of the following is the correct order of electromagnetic radiation arranged in order of increasing frequency अगर हम frequency के form में अगर हम arrange करे अलग-लग different lights को तो वो किस तरीके से arrange होगे ठीक है तो पहला तो इसमें हमारे पास है microwave visible light x-ray long radio waves ठीक है सबसे कम जो wavelength मतलब सबसे कम जो frequency होती है वो होती है radio waves की फिर microwaves की visible light की then x-ray की ठीक है तो electromagnetic waves के यहां पर हमारे पास list दिया हुआ है और सबकी frequency दी हुई है frequency ज़्यादा मैटर नहीं करता बस यह पता होना ठीक है like range क्या है ठीक है range क्या है यूनिट है कि फ्रीक्वेंसी को मेजर करने की next is micro radio waves ठीक है तो micro radio waves जो है इसकी frequency लाइक करती टेंट्री पावर 10 से लेकर के टेंट्री पावर 8 हर्ट्स टक visible light की टेंट्री पावर 14 से 10 पावर 12 हर्ट्स ठीक है और x-ray की x-ray की 10 पावर 18 से 10 पावर 16 ठीक है जो की काफी हाय है इससे भी हाय जो होती है ना वो फ्रीक्वेंसी होती है जो होती है 10 पावर 2 से लेकर 10 पावर 18 हर्ट्स टक ठीक है increasing order of the frequency of the given option पहले सबसे कम होगा wrong radio waves फिर micro radio waves फिर visible light and then x-rays next question है the American scientist Edwin Hubble's name is associated with which of these theories तो जो American scientist Edwin Hubble इनका नाम किसले relate करते है ठीक है इनका नाम आता है किसमें the big bang theory को देने में ठीक है Edwin Hubble जिसे कि Hubble's James Hubble telescope भी है जिसे आपने आप कभी current affair में सुनते होंगे ठीक है कि इस ऐसी photos ली है इस तरीक से space में तो James Hubble Edwin Hubble जो है इनका नाम है किससे आता है big bang theory से ठीक है next question है who established the foundation of the quantum theory quantum theory का जो पूरा foundation बेस यह किसने मतलब देया था ठीक है Max Planck establish the foundation of quantum theory ठीक है आपने पढ़ा होगा यह E equal to क्या होता है energy equal to H new जहांपे H क्या है Planck's constant T ही होता है तो यह काफी contribution है quantum theory में next topic हमाने पास nuclear physics what was the code given to the first nuclear test of Pokhran in 1974 तो जो 1974 में इंडिया में पहला nuclear test हो था उसका code name क्या दिया गया था Smiling Buddha although यह फेलो गया था but still हमने फिर again try करा था 1998 में तब वहांपे हम successful हुए था Smiling Buddha जो है यह code name था first time में फिर्स निकलाटेश जो की 1974 में हुआ तो जब भी radioactive decay radioactive decay का क्या मतलब हुआ कि कोई भी अगर radioactive substance है अब radioactive substance को बोलता है में जिससे रेडियो वेप सरलीज होती है ना तो जब किसी भी radioactive substance है रेडियो वेप सरलीज होती है इस प्रॉसस को हम कहते है radioactive decay मतलब इसका decay हो रहा है किससे अंदर से कुछ निकल रहा है वो उसका खतम हो रहा न वो डीके हो रहा है तो रेडियो active decay में क्या होता है नुकले से क्या निकलता है रेडियो वेप सरलीज होती है नेक्स्क्षट्टिन मेरे पस वीच वन उब दो फॉलिंग टेक्स प्लेश दूरिंग निक्लियर फ्यूजन जब मेंन के लिए नुकलियर मतलब न consistency में कॉरम से नाफ ट्ग दो जो लाइट नुकलिय3 की है कनवर्ट होता है एक हेबियर लेमेंट को त्द दो sound करने is a सब्सक्राइएल हफ्रन लेन में याँड लेकरे अकौह को क्या रिकरें नुक्लियर फ्यूजन कहते हैं इन दिस प्रॉसस्ट रिलीज इनर्जी बिकाउस टोटल मास अप्ड रिज्टिंग सिंगल नुक्लिय इस लॉस्ट देन दा मास अफ तो अरिजिनल नुक्लिय और यहां पर इनर्जी रिलीज क्यों होता है रिजन ब्याइंड डिस की कभी कभी इस इन नुक्लियर लुक्ति दा टाती है तो नुक्लियर यूश्ट शिज और अफ्यक्नत्रिय रिलीज प्रॉच्णत्य के सीकते收्ट पर यहां उन्य और्स लुक्ति हम से गपार्श में लिगरियृड यह सो परदेश स्ञ्वधानल वहां चयां ऊहलारतर मिख्यूंग यह जितने भी nuclear reactors होते हैं उसें किया जो क्या है ut loneliness का जो स्पीड जो भी N Ô तो पीजन में जो भी नीट्रों निकल रहें ठीक है उसकी स्पीड को क्या करता है मॉडरेटर कम करता है ठीक है इच्छ दाउज दन पर लीडियू च्रों फीजन ठीक है निकल रजेश्ट फॉर कंस्टॉक्तिव वर्क फाय निकल रीक्तर इत उस थ्टोरियम उरेनियम 235 प्ल य्पाडर निंच्राइब स्कूँल 4 जबी नियुक्टि où युजरे पंट्रिंट लrant हम संरा है और यह को में यह बने नेटों एक्यांति है भी वाटर का तरहे हैं अर्यवेगी वाटर का यूज्थ करते हैं उसके स्पीड को करना है slow down करना है तो हम यहां पर यूज करते हैं निक्लर फीजन वर्क अजम मौडरेटर ठीक है विच विच वद फॉलिंग इस नॉट इंड रियक्टर से जन्युट्रों एब्सॉर्बिंग सब्स्टेंस तो कौन सा जो है सब्स्टेंस इसका यूज नहीं करते हैं इस नेट सब्सक्राइब n हम आइरन का यूज नहीं करते हैं तो इसमें हम आइरन का यूज नहीं करते हैं जरूरी है क्योंकि जब भी नुक्लियर रियक्शंस होते हैं तो अगर हम इसे कंट्रोल नहीं करेंगे तो वह रियक्शन ही हमारे से कंट्रोल नहीं होगा ठीक है इस वैसे हम क्या होते हैं करते हैं वो गंट्रोल करना होते हैं तो हम है भी वाटर का यूज करते हैं लीक्विड सोडियम का भी करते हैं और ग्रेफाइट का यूज नहीं करते हैं कुलेंट ठीक हां कुलेंट यूज निकलर रेक्टर में कौन कौन्सा कौलेंट के रूप में यूज करते हैं बॉयलिंग वाटर में कर सकते हैं प्रेसराइज्ड वाटर रेक्टर में में डी टुओ मिंस से झॉम्हार हो गया डी-2 अधीरियोग यूज टीक है फिर फार्श न graphite is used to slow down the speed of neutrons in the fusion process in the reactor to heavy water or graphite we use as a moderator not coolant next question which was India's first nuclear reactor India's first nuclear reactor in 1956 at the thrombay campus of bhava atomic research which metal is used as a sealed in nuclear reactor as a sealed in nuclear reactor the nuclear reactor is a device in which the nuclear process fusion occurs at a control rate now nuclear reactor is a device in which the nuclear fusion process is also in a controlled state for nuclear reactor enriched uranium having nearly 6% U35 is required so if we use nuclear reactor in the nuclear reactor we will use 6% U35 next topic is invention in physics in physics in physics in physics we will study the first question among the following introduce the concept of electric field for the first time the concept of electric field the principle behind the electric transformer and generator and the electric induction and this is the principle from the agricultural the generator who discovered the theory of relativity and this is the theory of relativity which is quite famously known over Einstein he was a famous physicist who propounded the theory of relativity तो उन्होंने थेयोरी अध्यूटिवीटी को दिया था जिसको मास एनेट्जी एक्वेशन भी क्याते हैं जो कि होता है एक्वल टू हैं से स्कुर्ट जेजरल थेयोरी और जेटीवीटी टीट डिफाइन्स आज Geometric Theory for Gravitation the first force to be understood scientifically तो जो जनरल जो ठीओरी अफ्लेटिविटीटी है वह क्या करता है तरीके से Gravitation के ठीओरी को explain करते हैं और यह पहला मतलब फोर्स था इसको साइन्टिफिक तरीके से समझ सकते हैं वो अमंग दो फॉलिंग इंवेंटेड दा एरो प्लेइन को किसने इंवेंट करा था ठीक है तो वो थे और्विल एंड विल्बर राइट ठीक है उनको राइट ब्रेदर्स के नाम सभी जानते हैं काफी फेमसली ठीक है तो ऑन दिसमबर 17, 1903 विल्बर एंड और्विल 1200 विल्बर ठीक है यह विल्बर था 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 जनौ ने लिम्टेड ब्लैट भी चाहते है था हुआ हो था था लॉडट था इन्फैक है तो राइट ब्रेदर हैं हुआ है हना था नाम या खती earth कрах सभूक आ ब्लेट अ जैर एर्प्ला इंवें डेर टीक है तो रैंटीक है तो सम ने क्या इंवेंट किया था तो इसका जो ऑप्शन होगा होगा हमारे पास से मॉल कांट ने जो की बहुत बड़े इंडस्टिल इस थे उन्होंने क्या डेस्कवर किया था एक जो पेटेंट फायराम मनिफेक्शिरिंग कंपनी थी उन्होंने वो इस्टाबलिस करा था ठीक है और उन्होंने जो और इस पर उन्होंने मतलब कॉल्ट पैटेंट फायराम्स का मैनिफेक्शिरिंग कंपनी थी ठीक है और उसने वहां पे रिवॉल्वल बनाया था ठीक है विस साइंटिस्टिस्ट वोन दर नोवल प्राइज इन फिजिक्स in 1918 फॉर दिस्कवरी ऑफ इनर् अंस्ट लुडविंग लुडविग प्लैंक इन रिकानेशन आप दे सर्विसेज ही रेंडर तो दे अडवांसमेंट फिजिक्स बाइस डिस्कवरी ऑफ इनर्जी क्वांटा तो क्वांटम थ्योरी के लिए ही बैसिकली इनको नोवल प्राइज मिला था 1918 में ठीक है इनका पूरा नाम था मैक्स कार्ल अंस्ट लुडविग प्लैंक ठीक है अब कि मतले कि प्लैंक्स प्लैंक का प्लैंक स्थोरी वगरा देने में ठीक हो काफी इंपोरेंट है क्वांटम फिजिक्स में इसलिए इनको इस नोवल प्राइज मिला था ठीक है वो जर्मनी के थे केमर लिंग ओंस ठीक है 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 कम कमर लिंग्स राथ दच फियसिस्स एंड नौब लाट तो जो है को को मिलिंग वन्स थे वह एक दश्थिस थे और वह नौब लौट बेटेंट हिए टिक हैं ही औल्सो डिसकावर सुपर कंदक्तिविटी इन 1911 वहने इस सुपर तो दे प्रोड़क्शन ओफ लिक्विड हिलियम ठीक है उनको 1913 में अपनी डिस्कवरी के लिए क्या नमल प्राइस तो मिलाई ठीक है इनके इसके लाबा उनका काफी कॉंट्रिविशन है अलाग अलाग मैटर के प्रोपर्टीज पे करने के लिए काफी लोग टेंपरेचर पर ठीक है उनको ही प्रेड़िट जाता है लिक्विड हिलियम के बारे में पूरा में इंफोर्मेशन पता है सुर्फ टेकनोलोजिकल प्रोडक्शन अप्ले के अप्ले के संसी इस उपर केक्टीविटी यूज इस में इसका प्रैक्टिकल इंप्लिकेशन क्या है जैसे कि यूज steering and focusing magnet used in particle accelerator लो लोस पावर केवल्स और एफ एंड microwave filter ठीक है यह सारे जो हैं मतलब चीज़ें जहां पर हम सुपर connectivity का यूज करते हैं अभी की as well as military military में भी इसका यूज होता है से कि selective receivers के लिए fast fall current limiters high resistivity particle detector including the transition edge sensor and super conducting bolometer the super conducting internal junction detector the kinetic inductance detector and super conducting nanowire single photon detector real game coal game ठीक है तो इन सब में electric motor generator इन सब में सब में क्या होता है super connectivity का यूज होता है ठीक है में इतना ध्यान रखना है बस कि ध्यान रखना है कि सुपर connectivity concept दिया किसने था ठीक है who invented the atomic theory in 1912 तो atomic theory sorry atomic battery जो है है ना वो 1912 में यह किसने invent कराता है ठीक है तो वो थे henry mosley ठीक है henry mosley was invented the atomic battery in 1912 Franklin first use the term battery in 1749 अब यहां पर दिखे trick क्या आता है अगर यह पूछा गया कि who used the first time the word battery ठीक है उस cancer होगा Frank Franklin ठीक है लेकिन जब बोलेगा atomic battery किसे पहले इंवेंट्सन किसने किया तो वो थे हमाले पास henry mosley ठीक है चुन्होंने modern product table भी दिया था ठीक है henry mosley ठीक है अपने पढ़ा होगा chemistry में the ravies vaccine was discovered by लुइस पाश्चर और लुइस पाश्चर ने क्या कहता रेवीज वैक्षीन ठीक है उसको इंवेंट करा था ठीक है who invented the context lens तो contact lens जो है यह किसने डिसकवर किया था ठीक है तो इसको डिसकवर किया था कॉंटक्ट लेंस को माल पास जर्मन साइन्टेफ्स जो और जो कि एक अप्थलमो लॉजिस्ट प्रिते एडॉल्फ गेस्टन यूग एक फिक ने यह कुश्चन जनरली नहीं आते हैं ठीक है इतने डीप में लाई की लेंस का किशने करा अगर याद रख सके तो रख सकते हैं ठीक है और कॉंटक्ट लेंस के अथा एक बहुत इत्वी लेंस होता है जिसको कि हम किसी भी एक्सल प्लेन में रखते हैं कॉंटक्ट लेंस आर यूज़ फॉर मेडिकल एक्विपमेंट एंड गिलियर बिजन इडि इसके इंवेसिचिण के लिए किस सांटेस्ट को क्रेडिट दिए आता है तो वह है कौन जेशी भॉस ठीक है जगधिश चंद्र बोस इस और इंवैंटेड़ वाइद वाइंटिस जगदीश चंद्र बोस तो सोट रेडियो वेस को इन्वेंसिन सांटिस्ट इसको करेडिक् generating superfluous waves ठीक है next question है bifocal lens was invented by which scientist तो bifocal lens यह किसने discover का था ठीक है यह कर था किसने benjamin franklin ने किसने कहता benjamin franklin तो bifocal lens was invented by benjamin franklin अब थीक है bifocal lens क्या होता है जिसमें कि प्रेश बायो प्या में क्या होता है कि हम bifocal lens लगाना पड़ता है उस रिफ्रक्ट को करेक्ट करने के लिए तो प्रेश बायो प्या है दूब देख देख पाता है ना ही वह उनको नजदीक का भी अच्छे से दिखता है ठीक है तो bifocal lens का फिर यूज करके हम इसको करेक्ट कर सकते हैं इसको यूज करते हैं for the prevention of myocardial defects ठीक आख है next question है who invented the video game console तो video game console होता है ठीक है जैसे कि हम कहते हैं नाम जसे कि हम कहते हैं ठीक है PS5 अगेरा ठीक है तो अभी यह चीज़े हैं तो वीडियो सब्सक्राइब कंसोल वो किष्णे मतलब बनाया था ठीक है वो थे राल्फ एच बेर ठीक है तो यहां पर कुछ साइन जो परसनन का नाम दिया वा उनकी जो इन्वेंशन है उसके बारे में दिया गया पहला ह ठीक है रेल्फ एच बेर जो है नोने दिया था वीडियो गैम कंसोल का इंवेंशन किया था अल्फरेड बाइनट इन्वेंट किया था बाइनट सामान स्केल जिसको जिसे की हम आईक्यू टेस्ट को मेंचर करते हैं हैंस बर्गर जिनोंने दिया था इलक्ट्रो इंसेफलो ठीक है इजलू जैसलो भायरो ठीक टिक है बॉड पॉइंट पैन का जो है इन्वेंचिन किया था जह्ट हूई सब्सक्राइब बार्योंटर इन्वेंटर इन भिल्फ ती करते हैं हो किष्ण छेले नांच हों क्या तो तरी इंश्यलीन ने किया था बारइंवेंटर का टॉरी शेली इंसेंट 43 एडी तो बेरिमेटर जो है इसका हम यूज कहां पर बढ़ते हैं एटमस्फरीक प्रेसर को मेजर करने के लिए इसको डिसकावर किस ने किया था इवैन गैलिस्टर टॉरी शेली ने सिक्टेन टॉरी तो यह जो क्रिश्चन हाइजंस है ठीक है अपने प्रेंशन प्रेंश्पल पढ़ा होगा ठीक है उन्होंने लाइट की थोरी वेव थोरी को दिया था इन 1932 जैंप सेडविक डिसकवर्ड नूट्रोंस तो जैंप सेडविक नूट्रों की डिसकवरी की थी मैक्स स्टी यक्सलरिटिंग डिवाइस ऑफ चाज पाटिकल चाज इलक्त्रों प्रोटोंस तो सैक्लोर्ट्रोंस यह जो की समस्क्राइटिंग डिवाइस है इलक्त्रोंस और नेट्रोंस का ठीक है तो नेक्स्ट पढ़ेंगे तो नाव जो हमारा इन्वेंट्स वाला जो पाट है ठीक है उसको आगे बढ़ाते है किसने क्षिछ न्यैना इंवेंट्ट गोर्ट ठीक किसने इन्वेंट कराता तो इवान गैलिस्टा तोरी शेली इस यूज्ट अस अ किसमे करते हैं एयर प्रेशर एटमस्थरिक प्रेशर को मेज़र करने के लिए थीक है नास्ट कोशन है एलक्ट्रो मैगनेट वास इन्वेंटेड वाई विच साइंटिस्ट तो इलक्ट्रो मैगनेट को किसने इन्वेंट करा था वह थे विलियम स्ट्रोगन ठीक है विलियम स्ट्रोगन ने क्या किया था इलक्ट्रो मैगनेट को इन्वेंट किया था अब अलग अलग साइंटिस्ट देखते हूं और उनके डिस्कवरी के बारे में बात करते हैं पहला है विलियम स्ट्रोगन जिन्होंने इलक्ट्रो मैग एक्स ओस पार्टिक्ला में चर्टिक्ला करें जोखो सब्सक्राइब करें तो लोरेंस आवग च्छाइब। और पुरा डेफिशन बहूं दे दिया है कि साखडृटरों कि Y इन्हें अध तरीके से पाइरिक्षिए तो सैट्रोटोन को इंवेंड किषने किया था अन्स्टों ओ लॉरंस ने साखडृटोन क्वारिक्ट अपार्टिकल एक्सलेटर इन थे तो में प्रोफेसर ईौ लॉरेंज फर्सुंट इन्वेंटेर न दपसे क्लिफॉर्सर ओद्usi में किसी पार्टिकल को एक्सल्रेट कराना थी कि उसको स्पीड देना है तो इसके लिए बेस्ट कह सकते इस्ट्रूमेंट है वो क्या है साइकलोट्रोन टेक्नोलोजी एड़ प्रेजेंट टाइम प्रोफिशर लॉरेंस वॉस अवाड़ेट दे नोवल प्राइस इन नाइंट 1539 में next question है who discovered the photoelectric effect very easy question photoelectric effect को किसने discover कया था तो यह किया था हर्ट ने किसने किया था हर्ट ने the process of emitting electron after after a substance absorb energy from electromagnetic radiation is called photoelectric effect तो photoelectric effect को सबसे पहले observe किसने किया था HR हर्ट ने ठीक है HR हर्ट हर्ट के नाम पे जो फ्रिक्वेंसी की जो unit है वो हर्ट है ठीक है जिसको हम सिंबल से नोड करते हैं और इसके लिए बाद में इस ट्रडी को आगे बढ़ाए कि इसने अलवत आइंस्टाइन नहीं की पूरा पर्टिकुलर फोट एलेक्रिक एफेक्ट का पूरा शैट अप दिया ठीक है मिन्स क्या फ्रिकंसी होगी कितने इनर्जी से इलक्ट् भी मिलाता ठीक है फार इस इस्पेशल कॉंट्रवेशन टुदा इंट्रपेशन आप दा फोट एलेक्रिक एफेक्ट इन एडिक्शन आइंस्टेन आइंस्टेन अलसो प्रपोश्ट दा थियोरी आफ रिलेटिवीटी तो बहुत सारे लोग कंफिज होते हैं कि आइंस्टेन इंवेंटेर दा पेंडूलम क्लॉक इन 1656 तो 1656 में पेंडूलम क्लॉक को किसने इंवेंट करा था यह थे क्रिश्चन हाइजंस ठीक है जिनका जो लाइट के बारे में उन्होंने पूरा कॉंसेप्ट दिया था लाइट की जो वेव थी ओरियर्टी के इंटर्फेरेंस वग पूरे इन 165 तो एक पेंडूलम क्लॉक क्लॉक क्या होता है एक तरीके से रिजरनटींग डिवाइस है ठीक है जो कि एक फिक्स रेट से क्या गरता है और स्लेट करता है तो इक अपिस लेंग बटीजिटेवल फॉर वर्किं इन ए स्टेडियर्टी सेट लेकिन पेंडूलम क लगाते से लिग आगे पर आगे बड़ते हैं मेरे के फोर्ट प्रणोग्रास इंवेंट तो फोर्णोग्राफ को इंवेंटेट था Uranus ऐडिशन थिखेंचमों और फैंटिक इन्स्टूमेंट इन्स्टूमेंट लिए इसेट सेम्रेमिछ था सब ग्रीमोफोनध अब ये ग्रैमोफोन क्या होता है। A Gramophone is a sound generating device विछ digamos इस्य एउसलेशन ओफ जए निड़ यह इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वह ऑप्शन नमबर ए होगा अब हम देखते हैं अलग लग जो इंस्ट्रूमेंट है और उनके इंवेंटर के बारे में पहला है LCD प्रोजेक्टर इसको इंवेंट करता जीन डॉल गॉफ ने जावा इसकी प्रोग्रामिंग लेंगविज यह दिया था किसने ब्रेंडन इच ने ठीक है computer mouse को इंवेंट के था डगलस एंगल बाट ने और microprocessor को फेडरी का फ्रैगीन ने ठीक है फ्रैगीन ने नाच्स कोश्चन है who invented induction coil induction coil को किसने इंवेंट कराता ठीक है तो वो थे Nicolas Kellan ठीक है Nicolas Kellan ने इंडॉक्शन कोई को इंवेंट किया था अब इंडॉक्शन कोयlex क्या होता It is a device to obtain high voltage from low voltage source मतलब अगर हमें high voltage से low voltage source में अगर हमें massage करना होstoff हम क्या करेंगे Induction valley का use करेंगे the induction . was invented in 1836 AD बाय Nicholas Kalund तो Nicholas Kalund ने 1836 में इसको invent सब्सक्राइब गैस ट्रवाइन को हम और क्या कहते हैं कंबस्ट ट्रवाइन भी कहते हैं यह टाइप का इंटर्नल कंबस्ट इंजिन है इसको इंवेंट का था किसने जोन बारबर ने ठीक है वाइल एंडविन होवर्ड आमस्ट्रोंग डेवलप्ट सीम फ्रिक्वेंसी मॉडूलेशन रेडि इसको इंटर्म में लिखते हैं तो यह इन्हीं के नाम पर यह एंग्स्ट्रम यूनिट है और इन्हों ने क्या दिया था फ्रिक्वेंसी मॉडूलेशन का कॉंसेप्ट दिया था और निकोला स्केलान ने इंडक्शन को इंवेंट कहते हैं बार्कोड इसका इंवेंटेर्स कब हुआ था इसका इंवेंशन वा था 1974 में बार्कोड इन इस स्कैनर्स वर इंवेंटेर इन calculus है युद्टर्ण स्केनर्स गोंगेश्ट आ थे तो यह मतला बहुत ही सही चीज़े शहीं इन्वेंशनर ने चाहरा यूस्कर आज करते हैं आजक्चा ताइम में अलमस्त एअर तो इसमें लग लग टाइप के स्कैनर भी होते हैं। थेक कीकलीटो निभानलीय। क्षिन लॉइंज को की उसवोरहएं। के अकक्रिय अछिबिकि डऄ उफ नक्रिक करने हैं। next callidoscope was invented by to callidoscope को किशने इंवेंट करा था ठीक है तो callidoscope को invent करा था किशने डेवीड ब्रेश्टर ने ठीक है डेवीड ब्रेश्टर मतला option मड़ी तो उसका correct answer होगा अगे लिखते इसका explanation तो callidoscope was invented in year 1870 17 by david brister david brister ने क्या क्या था केलेडर्श कमेंझ किया था तो आपने सनाrole में हो व्ल्ड वाइड वेवेव व्याइट लिखते हैं उसके वोल्ड वाइड वेव prostu लिखते हैं वेव वाइड व्या फिटीक है तो इन्वेड कि इसने करेता तो लेन्ट लुमीन विन्ट साउंड के साउंड कि इन प्लूमीन ने बहुत्व सारे इन्वेंसिंच संड को घृक्रिय। स्टavioral निवोनीजयि नेकल उन्हेकल के ऊंधें सिदनी नमुदु तुञीर विय्क्यतों निवेंटेनाघर्ट को घया है तो केते ऊंधें बाते हैं सेक्स अंधेवाइट को कि आयएटें जाцы ने ऊपट स्हें सेख्सओं स्कूसु को को कि ने इंवेंट किया था एटीन फटेश सिक्स में अगा यहां पोलियो वैक्शीन वाजट ब्रूस शैबिन और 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 ओर ल्वेक्शीन जो कि अभी डाला याते के पोलियो की वैक्शीन ओरल ठेक है उसको डिद का था अलबर्ड ब्रूस शैबिर और नुकलियर नेवी के फादर किसे बोला याता है हाइमन जी रिक ओवर को कि रिवाल्विंग दोर को किस न्युकेल के बीच में जो है ये इनवेंट के था प्रेकर आपने आटेन पीच में जो है इंवेंट के था समय भाज़ आफ़ प्रोगे प्रोगे दिशाए flaming दौर कीज़िएेरि दिच और मेल एके उसान सांवार्व sdefense grow को ठीक हैं he founded the company of revolving door next question is who invented ceiling fan ceiling fan को किसने invent गुरा था वो ते फिलिप डीहल एलेक्टरिक पावर ceiling fans were invented in 1882 by philip dhl तो 1882 में इसका invention वा था ceiling fan का जो किया था किसने philip dhl ने the ceiling fan is a mechanical device that generates air through its thin blades with the help of electricity और ceiling fan में क्या होता होता है तरीकी का यह mechanical device है जहां पर वो electricity को mechanical energy में convert करता है फिर हमें उससे हवा मिलती है ठीक है electric chair was invented by electric chair को किसने इनिवेंट का था वो थे अल्फरेड अल्फरेड पी साउथ वीक ठीक है electric chair was invented by Alfred P. Southwick as a means of punishing the statutory capital punishment electric chair को इनिवेंट के था किसने अल्फरेड पी साउथ वीक ने अता कि जो भी statutory punishment है उसको मतलब उसके लिए बनाया गया था ठीक है अल्फरेड वाज़ प्रोफेशर इन डिपार्टमेंट आफ डेंटल मेडिशीन इन बोफैलो इन्वर्शिटी इन नियोर्क पोश्टेज मीटर के जो फादर कहें जाते हैं ठीक है वो है कौन आर्थोर पिटनी ठीक है पोश्टेज मीटर यूज़ बै मिलियन सब बिजनेस तो प्रेंट करने के काम आता है ठीक है अब तो यह जो पूरा फ्रेंकिंग मशीन कह सकते हैं यहां पर इसमें पोश्टाफ इसम जाते हैं तो हमें कोई लेटर बोगर बुक करना है वह चैस देना पड़ता है ठीक है तो आप स्टैंप दोगे लेकिन फ्रेंकिंग मशीन को ही आप रिचार्ज करा के फिर उसी से स् और बोगे लिए उसी स्टैंप देना है ठीक है आप से फ्रेंकिंग मशीन का रिचार्ज कर आओ तो इस चीज को जो इनवेंट कहता आर्थुर पिटनी ने अंगे बढ़ते हैं सिस्मोमेटर वह इंवेंटेड वाई सिस्मोमेटर को किशने इनवेंट करा था तो पहले जो से कि जब भी कभी अर्थक्यक वगर आता तो इस तायम मेजर करतें अर्थक्यक की कितने मैंगनिटूड का है इसके लिए तो यह किया था किस्ने लुईगी पाल्मेरी ने लुईगी पाल्मेरी वह फीजिक्स एंड मेटरोलोजिस्ट अब यहां पर जो लुईगी पाल्मेरी है ठीक है उन्होंने ही वह कि मेटरोलोजिस्ट थे और उन्होंने ही सिस्मो मेरी को क्या क्या था इन्वेंट करा था नेक्स्ट रूज़रोगा एक्सरे एक्सरे को किश्न डिसकवर क्या था विलियम रोइंट काने थीख अन्होंने एक्सरे को dusk वैलेंद क्या होती तेन पाव माइनस 11 से लेकर तेंज़री पावर मैनस 8 मीटर फंट लॉन मोवर जो है इसको किश्ने डिष्ट आ था वो थे Edwin Beard Budding, ठीक है, The Lawn Mower was invented by Edwin Beard Budding, A lawn mower is a machine used to cut grass to a certain height, तो lawn mower क्या है, एक machine जिसे के क्या करते है, किसी भी grass को, grass वगएर को काटते हैं, ठीक है, मतलब एक particular height पर उसको fish क्या राता है, उसके बाद हम से उस same height से rotating blade से काट सकते हैं, ठीक है, dh एक ganze न न वाहं प्लेक्ट्र मुजा था ट्रइन मों इन्वेंट पीनेंगर लेक्ट्रीटकॉर पेडीर कि नेश्चीनें े थे खाए 2 marketing सुष्टैमेंड यह तेटिक त्रशू मजाई प्लेटीह स्वेस्षर्रू को हाए यह ने ख्युद्ध रही सब्सक्राइब Morgen Sao सेंट पीटर्सबेरी रश्या सबसे पहले चला था रश्या में सेंट पीटर्सबेरी ने दर ट्राम सर्विस इन इंडिया वस्ट इस्टेबलेश्ट इन 19th century बाइब ब्रेटेश इन कोलकाता ठीक है यह पूछ सकता है कि इंडिया में पहली वार जो ट्राम सिस्टम है यह कहां पर चला था यह चला था कोलकाता में ठीक है वह भी कब 19th century में नेक्स्ट हूं इन्वेंटेट पोस्ट इट नोट तो पोस्ट इट नोट को किसने इनवेंट करा था वह थे आर्थूर फ्राइब पोस्ट इट नोट वास इंवेंटेड बाइट तूर फ्राइइ इन 1977 अभी पोस्ट इट नोट यह होते क्या है विजर इस्मॉल पीसे सब पेपर विट एड़ेशी मेटरियल उन दे बैक विच इड़ एड़ पेपर और नोट्स तो अनदर अब्जेक्ट कह सकते सिंपली इसलोट टाइप का या फिर कोई गम जो आता ना जो पेपर की पीछे लगा हो ने ठीक है रैंसम एली ओल्स जो जिनका ठाना टाइम प्रेट 1864 सो लेके 26 अगस्त 1950 तक वाज़ पॉइन दे फिल्ड ऑफ अमेरिकन ऑटो मोटिव इंडस्ट्री तो यह आटो मोटिव इंडस्ट्री से रिलेट करते थे और अपनी जो पहली स्टीम कार्ड जो है 1887 में बना इसमें लाइन अलग लग जो वर्कर से उनको एक पर्टिकुलर पार्ट को फिक्स करना होता है और फिर वह आगे मूब करता रहेगा तो इस तरीके से वह पूरा किसे ने विंडो लगाई तो यह मतलब एक बंदा जो है एक वर्कर जो है वह सेम काम करेगा और वह चीज़ें बेंगे आगे मूब करती धेगे ka hai को फिट्री पृश्य पर इंवेंटेर थी दिवेंट के था बोथ चोक खूल रिजெ रहें इंवेंट करता थ है थी प्रींटेर को थीडे प्रिंटर परिंटिंग प्रिंदय फें रियों 0132 डेनि इस डिडاد कर थीडियों Yup now 3rd और 1 काल प सब्स्टेंस का फिर उसी लेयर पर अलग लेयर सम एड़ करते जाते हैं इससे एक त्रीड ऑब्जेक्ट बन जाता है तो अब्जेक्ट टू भी मैनुफेक्ट्ट्ट्रेट कैन बी ऑफ एनी साइज और जमेंटरी और 3D प्रिंटिंग से जो हैं कोई से भी साइज किसे भी जो डिस वासरी जुष दिशेंग वेश लीटेंसिल लिए उटेंसल को वाश करने के लिए विएस्ट ओ लडिंग एंस्विचिंग अंडरा प्रोग्राम विच रंस उन एल्लाइक्टिटिटी और भी साक्ट जो यह मैं अलग प्रोग्राम करता है ठीश जो से जो एंजिनर और इंवेंटर ही इंवेंटेट अरोशोल को एन ते टाइप और अरोशोल इंजिनियर और इंवेंटर थे और इसकी टाइप का एरोशोल इस्टे डिलिवरी सिस्टम होता है जो कि ए्रवसोल मिस्टी, फिर लिक्विट पार्टिकल की नियूट्टक्राइड करते है कि극ने लेंट लेंट लेंब लेंब कि नियूट की नियूट कीरा、 टेक है आक है है जूह बलॉडान लेंब टो यह उन्हाइज आ, झाल्ष intéressant मोते है इस लेंप कंटेंस अग्लास कैप्सूल इन विच मिक्शर ऑफ नियॉन अधर गैसे फिल एट लो प्रेशर तो इसमें क्या होता है एक डिश्चार्ज लेंप में नियॉन के अलबा और भी गैसे फिल होती है ठीक है इसके पास दो इलेक्टोड भी होते है इसलिए जब इसमें संफिस्टिन व्ल्टेज अप्लाइ करेंगे इस लेक्टोड में और करेंट फ्लो करेंगा तो क्या होगा गैस मिक्शर में एक लाइट प्रेडूचे अरेंज कलर के लाइट तो के पूछ सकता है कि नियॉन जो प्लेश जबळण होता है ठीक है उसक्तरम में किस कर्ण का फ् तो इन्वेसल स्टंडर्ट ताइम को कि न Caitlin इंवेंड का था? वो थे स्टैटवर्ट फ्लैमिंग ठीक है? स्टैट फोर्ट फ्लैमिंग ने इन्वेसल स्टंडर्ट ताइम वस इनेड़ेघ्ट वस इनेड़ीजी नीएर एनिवेंटर यह जो एडॉल्फ गेस्टोन यूजन यह सेंफ़र्ड फ्लैमिंग जो थे यह क्या थे एक बिटिक्स कैनेडियन इंजिनियर थे ठेक है सबसे पहले कनाडा का जो पहला पोस्टेज स्टेंप है वह भी डिटरमाइन किया था ठीक है उसका जो विर्थ है वह बहुत ज्यादा है ठीक है जो एंटरियन जुम्ण ईंटरी प्रोटोकॉल इंटरेनों के थे ल थे grammat 파्षण तो टॉकॉल इसको इन्वेंट करनेंशन अन्यों कि ट्वेज्ट शेक्वर्टि reinforce C इंटरनेट प्रिटोकॉल्स तो वेंट सब्सक्राइब कम्पीटर साइंटिस्स जोनोंने की क्या क्या था आई-पी एड्रेस को इन्वेंट के था ठीक है तो यह क्या होते है कि नियुमेरिकल लेवल है ठीक है नियुमेरिक लेवल है विचिज अलोकेट टु डिवाइस पार् नोट्स तो आई-पी के वजह से ही आई-पी एड्रेस के वैसे क्या होता है पूरा जो प्रॉपर कम्मिनिकेशन है वह हो पाता है ठीक है तो कम्मिनिकेशन बिट्वें दियर नोट्स कैडिट फॉर्द डिस्कवरी आप दा इंटरनेट प्रोटोकॉल गोस्टो वेंट और यह कब वहा था 1970 में नेक्स्ट कुष्चन है हूं इंवेंटर नुकलर रियक्टर नुकलर रियक्टर को किशने इंवेंट के आथा वो थे एन्रिको फर्मी ठीक है ऑप्शन नमर एज उसका करेक्ट आंसर है एन्रिको फर्मी वाजन इटालियन फिस्ट एंड नवल प्र फिस्ट निकलर फिस्टर के डाई में जो अलग-अलग रियक्शन होते इसको चंट्रोल करने के लिए इसे पंटिकलर एक्कष कराते िसको हम कहते हैं इसको में आटोमिक फर्म फ्रॉटिक बोस्व बिल्ट इन 1945 पाई जूलीयस रोबर्ट ओपन हाइन तो उपन हाइन वो ज तो जो यह वाट तरबाइन थीचे को इन्वेंट का था फ्रेंच इंजिनियर बिन वीन फर्नेयों ने थेक है लेकिन पहला जो गॉन्टक लेंट का था इडल्फ गेस्टोन यूगें फिक ने नेक्स्ट हूं इंवेंट एइर बैग को किशने इंवेंट का था वो थे एशन जॉर्डण ओफ ठीक है एर बैग वाज इनवेंट वाइशन जॉर्ण ओफ सभी परेट के बाद वो आगे की तरह बंड होगा न तो वह एरग खुल जाता है तो इसको इनजरी आ शक्ती है वह से बच जाता है तो यह जो इसको इंवेंट के था कि तरह इसने जो जो इसनले आज पर ताइम में तो समय रिलाइट वी दर सकते हैं उसके दोदी के सिट्शन से प्लेट से और मोगा करें टो दूर डीसलिस होदेख्थ quando थेका में थे यह जा उसके प्लेटनेट फादर व सिस्ट सत्तों थे समय तो उपेस्ट हैं एक हैं उसके फादर पॉण आसे फादर भी जॉण सन यानट कुटा रागी ठीक है नेक्स्ट है को इन्वेंड़ हेलिकॉप्टर हेलिकॉप्टर को किष्ण ने इन्वेंड किया था यह किया था सिल्क सिक्रोक्षी ने ठीक है सिक्रोक्षी ने आइगर इवैनोविस की सिक्रोक्षी वर्ड इन रश्या और 25 मई 1889 वाज रशिन अमेरिकन एरक्राफ्ट इस डिजाइनर थे हिंवेंटर थे dracopter after coming to the United State in 1990 ऊफ्थी यह मतलब उस में इसको सिक्रोक्षी फॉंडेट्ट दस्षि एरक्राफ्ट कोपरेशन एंचिन थे लोने सिककव राक्षी एर्काफ्ट कॉर्परेशन भी बनाया 1923 में and developed the first of a Pan-American Airways Ocean Crossing Flying Boards in 1930s और 1930s में पहला Pan-American Airway Ocean Crossing Flying Boards भी बनाया In 1939, Sikorokshi designed and flew the Vought Sikorokshi VH300, the first Vival American helicopter which poignered the rotor configuration used by most helicopters today पुश्चाइन, telephone exchange, which was invented by telephone exchange which was a person that was the first of a question इसका correct answer होगा, ठिवादार पॉसकाज वह रहां हंगरिया इंवेंटर हो, invented telephone exchange तिवादार पुसकाज वह हंगरी हैं मतलब हंगरी की रहने वालते ठीक है उन्होंनों नहीं invent कहता किसको यह telephone exchange को अब एक टेलीफोन एक्षेंज होता कहीं एक टापकर कम्मिनिकेसं इस्टम ही ठीक है जो कि पॉब्लिक स्विस्ट टेलीफोन नेटवक पर काम करता है वह लाइस इंटरप्राइज के लिए नेक्स्ट हुए इन्वेंट इस लेजर फो खुषिन इंवेंट कहें थे लेजर क एक आसा डिवाइस है जो कि अब वह लाइट को इमेट करता हो भी एक पर्टिकुलर फिक्स टायक्शन में इसमें लाइट का डिवेशन नहीं होता है इसको इंवेंट के था कि इसने अमेरिकन फिजिस्ट गॉर्डन गॉल्ड नहीं किया था और लेजर का और अपना जो एक यह कॉएंट नहीं की लेजर के यहां था नाम से अब ब्लेजर का फूल फॉल का होता है लाइट एमलिपिकेशन बाइर इमिशन ऑ रडिएशंट ठीक है नेक्स कुशन है वाइट जेबी डुनलोप इन्वेंट तो जेबी डुनलोप ने क्या इन्वेंट कहता ठीक है उन्ह निफेन्टेज निवेंटिक ट्रायर्स इन 187 थे निवेंटिक रबर ट्राइड कुए तेन उन्हाने 1887 में अधर जो इन्वेंटेस लाइक पेट्रोल कार्स इसको क्या ता कार्ल बेंजनर डिसल इंजन रोडॉल्फ दिसल समरीन डेवीड वोशनल जेट इंजन सर फ्रेंक वी निखॉलो नाइक जुनियर इस एन अमेरिकन इंजिनिएर और एजुकेटर तो निखॉलो नाइक जो हैं एक अमेरिकन इंजिनियर और एजुकेटर हैं इस नोटेट पार्टिक्लरली फॉर इस नाइट इंवेंशन ऑफ लाइट एमिटिंग डायोट डैट एमिटेड विजिवल रेड लाइट इंस्टीड ऑफ इंफारेड लाइट तो इन्होंने जो एलडी का इंवेंशन क्या था वो क्या था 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 होलो नाइक देमोंस्ट्रेड डाइड ओन एक्टोवर 9, 1962 वाल वर्किंग अजनर लेक्रिक्स रिसर्ट लेबोरेटरी इन सायरकॉस न्यू यॉयोर्क तो इन्होंने जो सबसे पहले इंवेंट कया था वो किया था कब नाइटें सिक्ट्यू में जब इन्होंने ये काम करें थे लेब में थीक है वो इन्वेंटेट दा लाइटनिंग रफोड इन सेवेंटनिंग लाइन तो इन्वेंटेंस कैसले था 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 तो एक वह तो इन्टेट से घगए उप मेंबर तो तो प्रामेंजमीन फ्रैंकलीं राइटर एंड प्रेंटर प्रेंटर सेट्रिशिस्ट पॉलिटिकल थिंकर साइंटर्स इंवेंटर सिविल एक्टिविस्ट काफी इंपॉर्टेंट है तो हम देखते हैं कि जो अलग जो डिस्कवरी इलेक्रिस्टिटी में उसमें फ्रैंक्लीन का नाम आता है चैनल प्रेंटर को किशने इंवेंट किया था तो यह इंवेंट किया था विलियम फ्राइज ने टिका इसका बढ़ते हैं, इसका explanation देखते हैं, the definition of cinematography is the art and process of movie photography. Cinematography का क्या definition है? कि हम art का process है, movie photography का, इसका cinematography example से decision made about lightning, camera filters and lenses when shooting a movie scene . Cinematography में क्या होता है? जुच्छा में क्या होता है? इस तैम कॉन सा angle होगा है, कैसे lightning होगी? ये decide करना . Cinematography was invented by William Fryece Greene. आईसेक न्यूंटभैंन नरी मेंटेट ने थिकली करता है सिलेक्टिंग नियुंटेमी तक रहा मुचर गता है भी सेैटर में पलंन छिट्सुम्हप attending next question है में पास हुई invented electric stop तो इलेक्टरिक iš इण्वेंट कर सका था वो थे लॉड ग्रॉफ कउपमेन ठीक है अध्यू तो वह पॉस इणवेंटीड तबया लॉड ग्रॉफ कॉपमेन ओ अमेरिका इन 1906 और इलेक्रिक्टरिक इण्वेंट्सम कव हुआ था से एंटेंजरो सिक्स में को दौरा ठीक है पियानो को सिंवेंटर बार्ट यह क्रिस्टो फेरी ने पियानो विद पियानो को इनवेंट करा था और इंट्रियान इंस्ट्रुमेंटल सबसे पहले जो पियानों का मतलब एकस्टेंस प्रेस के आता है ना वह का होता है तेंद संचुरी में ठीक है बाद में फिर यह क्या हुआ इवाल हुआ यह आज के प्रेजेंट फॉर्म में इस तरीके का है नेक्स्टा हुआ इंवेंटे तेलिविजन को किसने इंवेंट गहाए था वो ते जेल बाड ठीक है जॉन लोगी बेर्ड वस एसकॉटिस इंवेंटर इलेक्रिकल इंजिनियर और इन इनॉवेटर हुआ देमॉन्स्टेटेटिधिस वरकिंविजन सिस्टर्म ऐं 26 जनवादि 19 1926 में यह जॉन लॉगी बैर्ट दोने ठीक है उन्होंने ही यह इनका इन्वेंशन किया था 26 जनबडी 1926 में सबसे पहले इसी कंपनी ने क्या किया था पहला ट्रांस्ट्राइड ने क्या किया था अट्लांटिक टेलेविजन ट्रांस्मिशन किया था ठीक है आगी बढ़ते हैं डायनमिक वोस इन्वेंटेड वा है तो इसके बहुत ही फेमस साइन्टिस्ट है जिसने इसको इन्वेंट का था वो थे अलफरेड नॉबल ठीक है नहीं के नाम पर नॉबल प्राइस भी दिया गया था ठीक है डायनमाइड भी ब्लास्टिंग एक्स्प्लोसीब पेटेंटेड इन 1867 बाइड स्वेडेड अल्फरेड नॉबल तो इन्वेंट को पेटेंट राइट लिया था वो अल्फरेड नॉबल ने 1867 में बाइद मिसिंदा नाइट्रोग्लाइशीन वीट किशल ग परक्यूशन में एक ऐसा सब्स्टेंट जो कि ऐसे तो रहता है सॉलिड फॉर्म में ठीक है लेकिन हम बहुत ही इसली उसमें ब्लास्ट वगेरा कर सकते हैं ठीक है लेटर वूड पल्प वाश सब्स्टिटेड एज एज एड़ एड़ेड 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 ठीक है sodium nitrate sodium nitrate को next Christmas card was invented by Christmas card को किशने इइवेंट कहाता यह थे Sir Henry Cole धिक है the first production & circulation of Christmas card was started by Sir Henry Cole जबसे पहले किशने कहता है Sir Henry Cole लेने he was a British civil servant and inventor who facilitated many new ways in commerce and education in 19th century मतलब वो बहुत ही famous सकते हैं से एक British civil servant भी थे और एक educationist भी थे और 19th century में इसका credit जाता है इसके invention का Cole made the world's first commercial Christmas card in 1843 वर्ड का पहला जो commercial Christmas card यह बनाने का जो credit है कि को जाता है को जाता है और सबसे पहले जो card इसमें डिजाइन कहता हो किसका कहता जॉन कैलकोट होशले का वेक्यूम फ्लास्क को किस ने इन्वेंट कहता ठीक है जो कि बहुत essential है अगर हमें कोई कि एक्सपरिमेंट करना हो तो ठीक है यह क्या था जैंस डेवर ने अवेक्यूम फ्लास्क और थर्मस फ्लास्क इस इन इंसुलेटेड इस्टोरेज कंटेनर डैट किप्स दा कंटेंट्स अब फ्लास्क वार्मर और कूलर देन आउटसेड इंवारमेंट तो एक वाक्यूम इंसुलेटिंग होता है पूरा इंवारमेंट से कट अफ हो जाता है ऐसा नहीं है बहुत लिमेटेड टाइम तक वह इंवारमेंट से कट अप रहेगा ठीक है इंवाज इंवेंटर इन 1892 इसको इंवेंट कहता है सर जेम्स देवर ने 1892 में दा वैक्यूम फ्लास्क तो यह जो वैक्यूम फ्लास्क है उसमें खुद में दो फ्लास्क होते है ठीक है जो कि पहला जो होता है एक दूसरे के अंदर होता है तस पेसे स्पिट विंदा टू आर कर पार्शली फिल्ड एंड ही ट्रांसफर इस रेडूज़ बै कन्वेक्शन क्रेटिंग वैक्यूम यह जो मतलब जो हीट का ट्रांसफर है यह नहीं हो पाता क्यूंकि वह इसको स्टॉप कर देता है वैक्यूम क्रेट करने के बाद नेक्ट कुश्चन है हुई डिस्कवर्ट के तो किस ने डिसकवर किया था तो वो थे बाट जिलियस ठीक है अक्टलिस्ट इस सब्स्टेंस परजेंश और एक्सल रेट था स्पीड ऑफ केमिकल रियक्शन मेली हम जादा डीप में पढ़ेंगे कटलिस्ट के बारे में जब हम केमेस्ट्र में बात करते हैं तो कैटलिस्ट ऐसा समझजी कोई एक ऐसा सबस्टेंस है जो कि किसी भी रियक्शन के रेट को बढ़ा सकता ह यह तो घडा सकता है दोरों कर सकता है बढ़ा भी सकता है तो लेकिन इस के वज़े से उस केमिकल रियक्शन में कोई इंटरनल इंटरफेरंस नहीं होता है मतलब उसका कंपोशिशन चेंज नहीं होगा कैटलिस्ट खुद रियाक्ट नहीं करता बढ़ना वह एक ऐसा वह इन तो बार्जलियस ने सबसे पहले डिसकर कहते है करटलिस्ट को 1835 में कुछ केमिकल रियक्शन्स वगेरा को इसमें यूज करके ठीक है नेक्स्ट कुश्चन है हूब बिल्ट दा फर्स लेजर तो पहली बार जो है लेजर लाइट को किशने बनाया था ठीक है यह बनाया था थे ट्योडर एच में माने ठीक है थे ट्योडर एच में माने सबसे पहले लेजर पनाया था था ठीक है पहला लेज jag लेजर एक ऐसा डिवाइस है जो कि लाइट को इमिट करता है एक अप्टिकल एम्प्रोशेस से ठीक है यह एक तरीके से कह सकते हैं शौट फॉर्म है यह शौट फॉर्म है लेजर जिसका फॉल फॉर्म होता है लाइट इंप्रिफिकेशन बाइश नियुक्त राइट इंप्रिफिकेशन बाइश फ्रस्ट लेजर वास बीटिन 1960 भाइटी और एच्पेश्चेर्च लेबरेटरी अपसे पहलों लेजर बनाए गया था नियुक्ति में थियुक्ति नाइटीनिंग कंड़क्टर लाइटनि करें किया था Benjamin Franklin ने लाइटनिंग रोड और लाइटनिंग कंड़क्टर इजा मैटल रोड और कंड़क्टर मौंटर ओन टॉप आफ बीलिग अनलक्टरिक लीकर्ट इस तो दा ग्राउंड थो रूए तो एक लाइटनिंग रोड क्या होता है यह मैटल रोड होता है जो कि एक क एंक लिने 1749 में नेक्स्ट कोश्यन है फू इंवेंटीड दा हूँ वोज वर्ट वस इनवेंटेड़ थामस एडिशन थामस अलवा एडिशन जो है वो एक अमेरिकन इंवेंटर है ठीक और बिजनसमें भी है जो एक यूस के बहुत बड़े इंवेंटर है एसा नहीं उनने से बल भी बनाया ठीक है इसके लबा उनका जो कंट्रिविशन है मास कनेक्शन में साउंड रिकॉर्डिंग मोशन पिक्चर इसमें भी है ठीक है फोमस एलवाइडिसन का जो जितना भी इंवेंटर है ठीक है उससे जो हमारे वेस्ट साइड में मतलब इंग्लेंड या फिर यूस में जो इंडरिश्टर रेवोलुशन आया ठीक है उसको काफी अच्छे से इंपक्ट इसके वैसे क्या हूँआ इंडरिश्टर रिवलुश इस टेटोस्कोप को इंवेंट किया था इस टेटोस्कोप इस ए मेडिकल इंस्टूमें ती यूस फार लाइट निंग तू लिश्टर विदिन दा बॉडी इस टैटोस्कोप क्या है पहले तो एक ऐसा इंस्टूमेंट जिसे कि हम बॉडी में कुछो साउंड प्रिदूश् कहते हैं चीफली इन हाट और लंग्स में लीश कर आथा हाट या फीर साउंड को सुनने के लिए इस स्टैटोस्कोप साउंड आप ड़ाइट रिचेज्ट इर थाट्स इंगल रिफ्लेक्शन आप साउंड तो इस च्टैटोस्कोप काम कैसे करता दो अंदर में क्या होता है इसके वैसे साउंड जो आगे ट्रैवल करते हैं तो स्टैटोस्कोप इंवेंटेड इन फ्रांस इन 1816 बाइ रेने लेनेक तो रेने लेनेक ने क्या कहता इसको इन्वेंट किया था 1816 में और कहां पर कहा था नेकर इंफेंट्स मेलेडीस हॉस्पीटल जो की पैरिश में नेक्स्ट कुश्चन है फू इन वेंटेड पावर लूम पावर लूम को किस ने इन्वेंट किया था यह थे एड्मून काट राइट ठीक है अब पावर लूम इस अ मेकनाइज्ट मेकनाइजड लूम एंड वाज वन ऑप दे कीडवलेप्मेंट्स इन इंडेश्टल आइशन जिक है एड्मुन कार्ट राइट ठीक है जो की जो की सेवेंट्स नेटी फाव में ही बनाता जोप दो फोलींग वाज पलाइट वैं बौल्टर हें तो टो कॉन सा चीज जिसको उइंवेंट में एंड eंड किया था तो ऑल्टर हें दिग एंड तो लॉड़्र हं ने किसका स सब्सक्राइब नियुकर दोलिटन किया था ने स्कुरिपिवर्ण को सब्सक्राइब के तो वो थे ओप्षिन नमट दी जो करेक्ट आंसर होगा वह होगा एली विटनी ठीक है अग कॉटन गीन का मतलब क्या होता है में लिसका जो लिटरल मेनिंग है वह है कॉटन इंजन ठीक है यह मसीन जिसे कि हम आराम से कॉटन फाइवर को उसके सीट से हम अलग कर सकते हैं ठीक है इसको इ उसका में फॉर्श क्षिपन चार्व सब्सक्राइब कॉटन शाथ होगास के कि अधिक है बहुत जयादा अच्छा से ग्रोथ होगी थी इसके विए से कॉटन गीन के वज़ासे नेक्स टि Кवलार को किश्न इन्वेंट किया था तो वह थे स्ट्षिन लोईश कॉलेक अटि तो दिसे की औलेक ने क्या क्या ता क्या थे वलार को जोड़ इस्ट मैंने कोड़क केमरा जॉसेफीन कोचरून ने डीश्वासर मेरी अंडर्सर ने विंड सिल्ड वाइपर ठीक है कॉन से फचिस्टनों की नीट्रॉन को डिसकवर क्या था? इसके डिसकावड़ी के लिए इनको 1922 में निवल प्राइज से भी समानित किया गया था तो वो थे जैम सेडविक, ठीक है, जैम सेडविक was a British physicist who was awarded with the 1935 Nobel Prize in physics, तो जैम सेडविक को ही 1935 Nobel Prize मिला था physics में, for his discovery of neutron, ठीक है, इसे कि मैं पता है कि कोई भी आइटम है, उसमें में तीन fundamental particles होते हैं, जैसे electron, proton और neutron, ठीक है, इलक्टोन को किष्णा इन डित्विक किया था, जैजय धॉम्सएन ने, ठीक है, proton को जैम सेट तूर्थ और ये neutron को रद ग्रफो ग्यार्थ जैडविक न ठीक हें, ठीक है दए फोर्ष न प्लों कर गे था, का तूर्ष़ और neutron निव्टोन, प्रोड पोस्टिव जिन्政ों, ऑ नीट्रोन के पास नीट्रल थे अब कोई चार्ज नहीं होता अब यहां पर पार्टिकल्स का नाम दिया हुआ है उसके चार्ज और इन्वेंटर को ने वह भी दिया हुआ ठीक है इलक्ट्रोन जिसका की चार्ज मैनस वन होता है इसकी मास है नाइन पॉइंट वन इंटू 10 पा ने इसको कि ने इन्वेंट कहता है जैम ख्रेडविक ने इसको ने इन्वेंट रॉकत डॉक्ट टाइड प्रिंस्पल फ्लाइट इस बेस्ट ऑन न्यूटन स्थार लाघ थिर्यांट तो रॉक्पू टोन इन्वेंट ने रौकट रॉक्ट थ को दा रॉक्ट रॉक्टेड प्रिंस्पल उफ एक्शन और रेक्शन तो यह न्यूटन का थड़ लाओ है एक्शन और रेक्शन ठीक है दो रॉकेट से फोर्स अप एक्वल प्रपोर्शन फोर्वार डीक्शन वें त्रोइंग हॉट एर बैकवार्स अट फास्ट स्पीड तो रॉकेट से इतनी ही तेज स् था तो वोतcussion और आजओ ऑं स्टॉंड कया था डीक क्वार्वार्ड फासींट उ oniveness और तो माैक्रोवेज को और और सी त्रोइओ को पर्सींट मॡ्य गैजैने अ by तो डिमेतरी मेंदलीव ने रेदियो अक्तिविटी को किसने बताहई था है हैंदी बैकरॉल ने था नेस्ट कुछिंट रहे बैरो ग्राफ को किसने इंवेंट किया था वो क्या था लूशिन वीडी ने थे भी लोक्षिण वनेंटे इन प्रांटिफ़ोर राइट्र वासे नि एरिया यूनिट ऑफ एट्मस्फफरिक प्रेशर इस मेली बार वैसे तो प्रेशर का यूनिट बार होता है तो लेकिन जो यहां पर कह सकते हैं हम जो बहुत ही कम प्रेशर होगा तो इसको किसमें मेजर करेंगे मिली बार में ठीक है नेच्ट कुसें अदरास रषीप देशेब वेरी फर्श नौल प्राईज इन फिजिक्स इन नाइटी जीमिशन ऑफ एक्सरे तो टो पिसको नौल प्राइज पहला न्वली प्राइज अनकी एक्स रेकी डिस्कवरी के लिए तो फो थे रोंट गें ठीक है विलियम रोंट कें विलियम रोइंटिकेन वाज जर्मन मेकनिकल इंजिनियर एंड फिरिशिस्ट फू अनवर 1895 प्रोडूश्ट एंड डिटेक्टिट इलेक्ट्रमाइनटिक रेडियेशन इन वेवलेंथ रें जो नोन आज एक्सरे तो रेंटिकेन क्या थे वो जर्मनी के रहने वाले थे और उ सब्सक्राइब नेषिस्ट टेक्टाइब में अनुर्गेश वेले तो हो गया है और उनको इसके लिए आवर्ड मेडल रोश तैटी आफ लंडन की तवार ना एट निंटिक्स में अपतर नवर प्राइज जो-दोन फिजिक्स में वह इनी को मिला थे नित्लों फिलिए ने connected capacitors जब हम different capacitors को जब हम उसको connect करते हैं तो क्या बनता है बैटरी बनता है ठीक है जो बैटरी वर्ड है यह किसने दिया था यह दिया था बेंजामिन फ्रैंकलीन ने ठीक है इन 1749 बेंजामिन फ्रैंकलीन यूज़ डर वर्ड बैटरी डिस्क्राइब लिंक्ड कैपशेटर अ डबलप्मेंट बैटरी जो इंडस्ट्राइब इसका यूज है ठीक है वह कब से स्टार्ट हुआ जब हमने इलक्रिशिटी जो है वह बैटरी का जबलप्मेंट हुआ ठीक है डबलप्मेंट है अग्ड़ पैटरी डिशांट चार्ज करता है ठीक है अगर बैटरी चार्ज है तो कभी हमें जब रहाए थो तो हम उससे फिर से चार्ज वापस से लेके हम करण्ट बना सकते हैं ठीक है नेक्स्ट कॉस्ट्ट अलेशव लेशांद्र वॉल्टा ईटालियन फिल्ड में इलेक्तरिक बैटरी के फिल्ड में खा1 1800 AD में which of the following was discovered by WC Roentgen तो Roentgen ने क्या discover किया था वो किया था X-ray इनके इसके लिए उनको 1901 नोबल प्राइस पहला नोबल प्राइस जोए फिजिक्स का वो इन ही को मिला था ठीक है अब यह X-ray क्या होता है एन X-ray is a penetrating form of light energy electromagnetic radiation तो X-ray क्या है एक यह क्या सकते हैं एक electromagnetic radiation ही है जिसकी penetration power जो होती है वो काफी हाई होती है ठीक है most X-rays have a wavelength ranging from 10 picometers to 10 nanometers एक जो wavelength होगी ना वो कप से कहां से कहां था होगी 10 picometer से 10 nanometer इसका मतलब यह हुआ 10 power minus 12 से लेकर के 10 power minus 9 तर ठीक है और frequency जो होगी वो कहां से कहां थाटी पेटा हर्ट से लेकर 30 एक्जा हर्ट हर्ट के बीच में ठीक है and energy is in this range of 124 EV to 124 kilo EV तो इसकी energy किस range में लाए करती यह भी हमें पता है ठीक है एक्सरे वावलेंट अर्स नातशल स्थे अंगर देएज टोस से तो काम होती है लेकिन वो कर द निस्हां जादा होतीं कंब्यशन गामा रेज को कभी कभी रोएंडिगन रेजिकिन भी कह देते हैं इसके क्रेड़िट scientist के credit के उसे की WC Roentgen के नाम पे जो कब नोने डिसकवर के था इसको 1895 में ठीक है वट वस इन्वेंटेड वैस जैंसीन तो जैकरीज जैंसीन ने क्या डिसकवर के था क्या इन्वेंट किया था तो वह था मैकश को खेकिए जैंसीन इन्वेंटेड दा मैक्रॉस्कोप इन्वेंट किया था ठीक है डाइकरी जैंसीन इन्वेंटेट जैंस फोपा इन्वेंटेटी जो नाम बेले होते हैं ट्खीो 높ारी जो तो इसके जो स्टड़ी है वो माइक्रोस्कोप के आने के बाद ही मतलब स्टार्ट हुए ठीक है और अल्फ्रेट नोवल ने इसका इंवेंशन कभ गया था 1867 में अल्फ्रेट नोवल वस बॉर्ण ऑन 21st October 1833 इन स्वेडन और अल्फ्रेट नोवल जो है वो मेंली कहां कर आने वाले थे श्वेडन के और इनका जो जर्म हुआ था वो 1833 में हुआ था सिंतैटिक इल्यमत नोवलियम वस नेमड आफ्टरहिम तो इन्हीं के जो रिसपक्ट में एक एल्मेंट है जिसको सिंतैटिक में हमारे पास ब्रॉडिक टेवल है थेकि है उसमें 120 118 के आसपस अल्यमन्त है तो उसमें कुछ जो मेक्समभी होते है वह है तो नैचरृली जह म में लाब में बना रख तो उसका नाम जो है किसे ना किसा साइंटेस्थ के नाम पर देता हैS जरे सूनेखर और दंवर बांटंसां इन फीजिक्स का वो किस कि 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 डिसकवडी के लिए सब्सक्ट की रहें ठीक मटोक्ति कि दृपर्चिंक उफरन की डिस्क वॉफ बंस मोग जेगेड कोई सब्सक्रपालीज्य के तो अलग लग सैंटिस्ट ने इन अलग लग पार्टिकल्स को डिसकवर किया उसमें से इलक्ट्रोन को किसने डिसकवर किया ठीक है इसका की चार्ज कितना होता है 1.6 x 10-19 कुलम ठीक है और मास कितना होता 9.1 x 10-31 केजी ठीक है आगे बढ़ते हैं तो नेक्स्ट टॉपिक है मा इंटेंसिटी ऑफ और ऐलिमिनेटिंग पॉलिशन तो ऐसा कौन सा चीज है जिसको हम यूज करते हैं किस सेज के लिए पॉलिशन को मतलब पॉलिशन को कम करने के लिए या खतम करने के लिए का सकते हैं तो वह होता है अबेटमेंट एक इंग्लेस वड भी है ठीक है कहते हैं golden copper happened to observe dash and violet light living yellow light तो gold और copper जो वो console light absorb करता है ठीक है yellow light को तो नहीं करता लेकिन किसको absorb करता है यह blue light को absorb करता है ठीक है blue और violet light को ठीक है option number B जोसका correct answer होगा blue as well as violet light क्या करता है यह absorb करता है ठीक है which of the following is a physical quantity for expression arc upon radius तो arc upon radius जो है इसे हम क्या मतलब note करते हैं वो होता है plane angle ठीक है किसको note करते है plane angle को दो तरह के angle होता है plane angle और solid angle ठीक है तो plane angle का जो physical quantity measure करने का वो क्या है arc upon radius which everyday morning ritual is a part of quantum physics quantum mechanics है तो इसमें से कौन सा जो morning habit है हमारा वो quantum mechanics से रिलेट करता है ठीक है तो यह तो हमारे पास रिंगिंग ओफ अलार्म क्लॉक ठीक है अमॉंग देव गिवन ओफ्शन दिंगिंग ओफ अलार्म क्लॉक इस पार्ट अफ क्वांटम मेकनिक्स की जो क्लॉक और वह भी पूरा इस तो यह जो है ना ग्लास बटल जो इस फिल्ट इन ऑफ जयाएं डटू एट्मोंश भेसर अप्सौन नमर ते करक्ट अप्संग थेसा अडिक है और यह लास बटल रहना वह तो पूरा अब्स तो क्या होगा जैसे ही water solidify होगा ice में convert होगा तो इसका volume तो बढ़ जाएगा इस volume के बढ़ने से क्या होगा कि वह जो water glass जो है वह ब्रेक कर जाएगा super cooling stands for cooling of a liquid तो super cooling क्या होता है ठीक है super cooling का मतलब है कि जब हम किसी भी substance को किसी भी liquid को freeze करते हैं उसके freezing point से कम पे ठीक है तो option और बीजुस का correct answer होगा ठीक है super cooling is a process towards a liquid or gas in which even if a liquid or temperature of a gas below freezing point it retains its former liquid or gases state instead of freezing super cooling एक ऐसा process है जहां पर हम किसी भी liquid को अगर वह liquid है फिर गैस है उसके temperature को हम अगर freezing point से कम भी ला देता है ना तभी वह क्या होता है वह अपना जो state है वह रीडेन कर लेता है whereas under ordinary conditions the liquid or gas cooling and phases and become solid तो जैसे लेकिन नॉर्मल कंडिक्शन में क्या होता है कि liquid को ठंडा करेंगे तो वह बन जाएगा ice है ना बदला solid में करनाट हो जाएगा ठीक है for extreme cooling it is necessary for the liquid or gas to remain in pure state this process is used to keep the drink and water refrigerant cool तो अगर हमें बहुत अधिक ठंडा करना किसी भी चीज को तो जरूरी है कि ना वो जो substance है वह अपने पहले form में रीटेन रखे ठेक है alcohol is more volatile than water because dash is lower than water तो alcohol जो है वह बहुत अधिक व्लाटाइल एंकमपेजन टू वाटर ऐसा क्यों क्यों कि इसका जो boiling point होता है ना व्लाटाइल का वह कम होता है नकमपेजन टू वाटर ठीक है the boiling point of alcohol is less than the boiling point of water because alcohol is more volatile than water क्या है अधिक व्लाटाइल एंकमपेजन टू वाटर व्लाटाइल का मतलब यह वाना कि वह कितने जल्दी जो है अगर हम इसको बाहर रखते हैं तो कितने जल्दी वह atmosphere में चलायाता है उड़ जाता है simply कहें तो the reason for this is that the alcohol is less polar than water because water is more polar और इसके boiling point का मुनिका क्या reason है क्योंकि alcohol जो ना उसमें polarity नहीं होती कम होती polarity water में बहुत होती है polarity ठीक है the water molecules strongly connected with each other water molecules होते हैं वह बहुत strongly connected है एक दूसरे से water is more stable in liquid state whereas alcohol is unable to maintain liquid state due to less polarity as a result alcohol is more volatile क्योंकि जो alcohol की polarity है वो कम है ना बहुत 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 है इस वैसे क्या होता है कि वह अपने state को return नहीं रख पाता है next question है which of the following acts as a best adsorbent तो इसक कौन सा substance जो कि बहुत अच्छा एक्टिवेटेट कोकोनेट चार्कोल ठीक है यह कहां पर हम यूज करते हैं for the production of health and beauty ingredients activated coconut charcoal is also commercially used for pure water production prevention of air pollution और यूज एक्टिवेटेड़ चार्कोल है इसका यूज कहां पर करते हैं pure water production में ठीक है वह एर पॉलिशन को prevent करने के लिए इन सब के लिए if the vector sum of the talks acting on a system is zero then the object is in अगर कोई भी substance है कोई भी system है ठीक है वहाँ पर जितने भी force लग रहे हैं उन सब का जो sum है न वह जीरो है टार्क जीरो है ठीक है इसका मतलब क्या हुआ कि वह जीरो हो जाए ठीक है इसका मतलब क्या हुआ कि वह जो object है वह कि इकलिवरियम में rotational equilibrium में the green plants convert solar energy into the green plant जो है क्योंकि plant जो अपना food कैसे बनाते photosynthesis के process से उनके उसके लिए उनको क्या चाहिए तो वह sunlight को किसमें convert करते हैं they convert sunlight into chemical energy ठीक है the plants convert a tiny amount of light to receive into food energy तो वह क्या करते हैं जो plants है वह कुछ amount of light energy को है जो मतलब absorb करते हैं फिस light energy को chemical energy में convert करते हैं और इस process को हम क्या करते हैं photosynthesis कहते हैं ठीक है photosynthesis is the process by which green plants prepare their own food absorbing carbon dioxide water and minerals in the presence of sunlight of photosynthesis वह एक ऐसा process है जहां पर plants है वह sunlight के help से in the presence of क्या सकते हैं carbon dioxide और chlorophyll इन सब के help से वह क्या बनाते हैं अपना food बनाते हैं ठीक है dienicletide phosphate वो उसका reduction होता है ठीक है ठीक है